गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल के टारगेट 20 की चित्रकला रिवीजन के आज के इस वीडियो में। मित्रों, सुबह के वीडियो में हम पढ़ते हैं रिवीजन क्लास के कुछ बेहतरीन क्वेश्चन। तो आज भी हमने रिवीजन के लिए कुछ बेहतरीन क्वेश्चनों को चुना है। तो चलिए फटाफट शुरू हो जाइए मेरे कमेंट के उत्तर देने से पहले। तो मित्रों, अगर अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर लीजिएगा विथ बेल आइकन, ताकि नोटिफिकेशन आपको जाता रहे। शेयर, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो आइए, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, पूछ रहा है रविन्द्रनाथ टैगोर की पहचान किस रूप में नहीं है? कवि, मूर्तिकार, चित्रकार या साहित्यकार? तो रविंद्रनाथ टैगोर की पहचान जिस रूप में नहीं है मित्रों, वो है आपका B is the right answer, मूर्तिकार। रविंद्रनाथ टैगोर क्या थे? मूर्तिकार नहीं थे। ठीक है, अगला प्रश्न पूछ रहा है अनीश कपूर द्वारा निर्मित क्लाउड गेट का माध्यम है cement, glass fibre, stainless steel या मिरर। तो अनीश कपूर द्वारा निर्मित क्लाउड गेट का जो माध्यम है वो क्या है मित्रों? तो वो है आपका सी, स्टेनलेस स्टील के माध्यम से उन्होंने बनाया था क्लाउड गेट को 2006 में। ठीक है, अगला है प्रदोम दास गुप्ता एक प्रसिद्ध हैं, क्या हैं? मूर्तिकार, चित्रकार, संगीतकार या कोई नहीं। इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले कल के क्वेश्चन के कमेंट्स का डिस्कशन हो जाता है आज। तो कल का जो है क्वेश्चन था और उस क्वेश्चन में जो है अजंता का माध्यम हमने पूछा था, जिसमें दो ऑप्शन दे दिया गया था, एक तो टेम्परा भी था उसमें ऑप्शन और एक था फ्रेस्को तकनीक। ठीक है, फ्रेस्को तकनीक, दोनों ऑप्शन था। सबसे पहले ये समझिए कि अगर फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाएगा तो टेम्परा को ही दिया जाएगा, लेकिन मैंने आपको फ्रेस्को बता दिया था। ठीक है, तो इस टेम्परा को ध्यान, ध्यान नहीं आया इसलिए मैंने फ्रेस्को बता दिया। फर्स्ट प्रेफरेंस टेम्परा को दिया जाएगा तब जब फ्रेस्को रहेगा, अगर टेम्परा उस ऑप्शन में नहीं है तब हम जो है फ्रेस्को को टिक लगाएंगे। ठीक है, चूँकि दोनों था इसलिए टेम्परा को फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाएगा और इसको सेकंड, लेकिन अगर टेम्परा नहीं रहेगा तो फ्रेस्को को जो है फर्स्ट प्रेफरेंस दिया जाएगा। ठीक है, तो ये क्लियरेंस मैं आपको इस वीडियो में कर दे रहा हूँ, आपके लिए जो है आसान रहेगा, देख लीजिएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर तीन का जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए, मूर्तिकार। प्रदोम दास गुप्ता एक प्रसिद्ध क्या है? मूर्तिकार है। ठीक है, अगला प्रश्न है दीदारगंज यक्षी की मूर्ति किस काल की है? चंदेल काल, गुप्त काल, प्रतिहार काल या मौर्य काल? तो दीदारगंज यक्षी की जो मूर्ति है वो किस काल की है मित्रों? तो मित्रों वो है आपकी मौर्य काल की। D is the right answer. किस काल की है? मौर्य काल की है। अगला प्रश्न है कृष्ण का संप्रदाय पंथ मुख्यतः के माध्यम से प्रदर्शित किया जाता है। मुगल काल शैली के, अजंता एलोरा पेंटिंग के, राजपूत लघु मूर्तियां के या बंगाल कला शैली के। इन चारों में से किसके माध्यम से प्रदर्शित किया जाता है कृष्ण का संप्रदाय? तो पांचवें क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा सी, राजपूत लघु मूर्तियों के माध्यम से प्रदर्शित किया जाता है मुख्यतः कृष्ण का संप्रदाय। ठीक है, अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी के लोगों के मुहर में किस देवता की छवि अंकित है? पशुपति, वरुण, अग्नि या इंद्र। यानी सिंधु घाटी वासी जो थे उनकी जो मोहरें थीं उसमें किस देवता के जो है छवि अंकित किए गए थे मित्रों? तो मित्रों इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, पशुपति। किसकी? पशुपति की। ठीक है, अगला प्रश्न देखिएगा पूछ रहा है, अगला प्रश्न पूछ रहा है, वधु का श्रृंगार नामक चित्र किसने बनाया? राजा रवि वर्मा ने, अमृता शेरगिल ने, नंदलाल बोस, यामिनी रंजन राय साहब ने। तो वधु का श्रृंगार चित्र जो बनाया है इनमें से उन्होंने बनाया है मित्रों अमृता शेरगिल ने। B Amrita Shergill right answer. ठीक है, अगला प्रश्न पूछ रहा है, उत्तर प्रदेश से संबंधित कलाकार हैं दिलीप तामुली, पी मनसाराम, सनतकर या मुकुल पंवार। तो उत्तर प्रदेश से संबंधित कलाकार के रूप में जो जाने जाते हैं वो आपके जाने जाते हैं D is the right answer Mukul Panwar. कौन जाने जाते हैं? मुकुल पंवार जी। ठीक है, अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है, किस कला पत्रिका का संबंध उत्तर प्रदेश से है? कला दीर्घा का, समकालीन कला, कला प्रयोजन, कला वार्ता। तो इनमें से किस पत्रिका का संबंध यूपी यानी उत्तर प्रदेश से है? तो मित्रों वो है आपका ए, कला दीर्घा। कला दीर्घा का संबंध किससे है? यूपी से है। ठीक है, तो नाइन का राइट आंसर ए। अगला प्रश्न देखिएगा क्या पूछ रहा है, पूछ रहा है निम्न में से क्या सिंधु घाटी सभ्यता की विशेषता नहीं है? ध्यान दीजिएगा, विशेषता नहीं है। ठीक है, कृषि और जानवरों को पालतू बनाना, शिल्प दस्तकारी और मृदभांड, भित्ति पेंटिंग वाले मकबरे या नगर योजना और व्यापार। तो सिंधु घाटी की सभ्यता की जो विशेषता इनमें से नहीं है वो नहीं है मित्रों आपका सी, भित्ति पेंटिंग वाले मकबरे जो है सिंधु घाटी सभ्यता की विशेषता नहीं है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए क्या पूछ रहा है। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है, टेराकोटा मंदिरों के नाम से किस स्थान को जानते हैं? भरतपुर को, विष्णुपुर को, रायपुर को या जयपुर को? तो टेराकोटा मंदिरों के नाम से जिस स्थान को हम जानते हैं वो स्थान है आपका बी, विष्णुपुर। कौन सा है? विष्णुपुर है मित्रों। ठीक है, अगला प्रश्न पूछ रहा है, चौर पंचाशिका इनमें से किसके द्वारा लिखा गया है? वात्स्यायन के द्वारा, शशिकला के, यशोधर पंडित या बिल्हड़ के द्वारा। तो चौर पंचाशिका इनमें से किसके द्वारा लिखा गया है? तो वो लिखा गया है मित्रों बिल्हड़ के द्वारा। D is the right answer. किसके द्वारा? बिल्हड़ के द्वारा। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए क्या पूछ रहा है। अगला प्रश्न पूछ रहा है, भारतीय इतिहास के मुगल काल के दौरान उस्ताद मंसूर का नाम किस क्षेत्र में प्रसिद्ध हुआ? संगीत में, मूर्तिकला, पेंटिंग या वास्तुकला में? तो भारतीय इतिहास के जो मुगल काल का दौर चल रहा था उसमें उस्ताद मंसूर का जो प्रसिद्ध प्रसिद्धि जो मिली है वो किस में मिली है? तो मित्रों वो मिली है आपकी सी, पेंटिंग में, यानी बेहतरीन चित्रकार थे मंसूर, खासकर पक्षी प्रकृति के चित्रों को और फूलों के चित्रों को चित्रकारी बहुत ज़्यादा करते थे वो। ठीक है, अगला है, कांगड़ा शैली का प्रसिद्ध चित्रकार कौन था? मोलाराम, परखू, सजनू या निहालचंद? तो मित्रों कांगड़ा शैली का जो प्रसिद्ध चित्रकार था वो कौन था इनमें से? तो मित्रों इसका आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा आपका बी, परखू। परखू जो था वो कांगड़ा शैली का प्रसिद्ध चित्रकार था, ठीक है। चौदह, ध्यान से देखिएगा, प्रसिद्ध चित्रकार था कांगड़ा। चौदह का राइट आंसर बी। अगला प्रश्न है, पूछ रहा है आपसे, जैन चित्रकला भारत के किस क्षेत्र की है? मध्य, दक्षिण, पूर्व या पश्चिम? तो जैन चित्रकला भारत के किस क्षेत्र की है मित्रों? इस क्वेश्चन का आंसर देने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि आज हमारा सुपर संडे है, यानी शाम को हम जो है जो वीडियो देंगे आपको उसमें कम से कम पचास क्वेश्चन होंगे आपके। पचास क्वेश्चन आपके वीडियो सुपर संडे के आज मिलेंगे आपको। और वो क्वेश्चन जो है मैंने एक पीडीएफ रखा है जिसमें कंपटीशन में क्वेश्चन पूछे गए हैं, उस क्वेश्चन को जो है मैं आज बना बनाने वाला हूँ आपके पास, और आप शाम को जो है उस क्वेश्चन को देखिए और देखिए उस कंपटीशन में आए हुए क्वेश्चन कितने अच्छे हैं, ठीक है। तो तैयार रहिएगा, शाम को आपको मिलेगा। तो मित्रों इस क्वेश्चन का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह का, वो हो जाएगा डी, पश्चिमी, ठीक है। जैन चित्रकला भारत के किस क्षेत्र की है? पश्चिमी क्षेत्र की है, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए क्या पूछ रहा है, रॉक गार्डन चंडीगढ़ का डिजाइनर कौन था? यानी चंडीगढ़ में जो है वो रॉक गार्डन है और उसका डिजाइनर कौन था? डीसी थापर, सतीश गुजराल, नेकचंद, चार्ल्स कोरिया। तो रॉक गार्डन जो चंडीगढ़ में है उसके डिजाइनर है मित्रों आपके Nek Chand, C is the right answer. कौन है? नेकचंद, ठीक है। सोलह का C is the right answer. अगला प्रश्न पूछ रहा है, बसोहली के चित्रकार निम्न में से किस साहित्यिक कृति से प्रेरित है? गीत गोविंद, मेघदूत, महाभारत, रजमनामा। तो बसोहली के जो चित्रकार हैं वो किस साहित्य कृति से प्रेरित थे इनमें से? तो मित्रों वो प्रेरित थे गीत गोविंद से। A is the right answer. किससे? गीत गोविंद से, ठीक है। अगला प्रश्न पूछ रहा है, तराशे गए चमकीले पत्थर के औजार कहाँ प्रयोग किए गए? ताम्रपाषाण काल में, नवपाषाण काल में, मध्य पाषाण काल या पूरा पाषाण काल में? तो जो तराशे गए नुकीले पत्थर थे उसके औजार बनाया गया उसको, और उसको कौन से काल में प्रयोग किया गया उसको हथियारों के रूप में? तो मित्रों उसको प्रयोग किया गया नवपाषाण काल में। किसमें? नवपाषाण काल में, ठीक है। आइए अगला प्रश्न पूछ रहा है, किसी वस्तु के स्पर्श से हुआ अनुभव है रेखा, वर्ण, आकार या पोत? तो किसी वस्तु के स्पर्श से हुआ अनुभव जो है वो कहलाता है आपका मित्रों पोत। क्या कहलाता है? पोत कहलाता है, ठीक है। और आइए आखिरी क्वेश्चन इस वीडियो का आपसे पूछ रहा है, गुलेर शैली के रामायण पर आधारित चित्र किस राजा के समय में बने?
यानी गुलेर शैली में रामायण पर आधारित जो चित्र हैं वो कौन से राजा के समय में बने? राजा दिलीप सिंह, संसार चंद्र, हरिश्चंद्र या गोवर्धन चंद्र। तो गुलेर शैली में रामायण पर आधारित चित्रों जो बने हैं वो जिस राजा के समय में बने हैं मित्रों, वो राजा थे आपके ए राजा दिलीप सिंह। कौन थे? राजा दिलीप सिंह। तो मित्रों, कैसी लगी आज के हमारी टारगेट ट्वेंटी चित्रकला के रिवीजन क्लास आज की? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। पसंद आया हो तो लाइक, एक प्यारा सा लाइक मित्रों शेयर कर दीजिएगा जो भी आगे तैयारी करने वाले उनके लिए। और आगे क्या कहना है, मेरे पास शब्द नहीं है कि आप लोग मेरे चैनल को इतना प्यार देते हैं, आप लोग इतने अच्छे कमेंट्स करते हैं, आप लोग डिस्कशन करते हैं कि सर ये नहीं ये होगा। यही मुझे बहुत अच्छा लगता है कि हम और आप दोनों मिल के एक दूसरे के डिस्कशन से अपने आप को मजबूत बना रहे हैं आप, यही है। और ऊपर वाले की दुआ से आप टीजीटी में बहुत जल्द कामयाब होने वाले हैं इस इक्कीस के, ये मेरी शुभकामनाएं हैं। इसी बातों के साथ मित्रों आज के लिए दी इजाज़त, फिर शाम को मिलते हैं सुपर संडे के क्वेश्चनों के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, नमस्कार।